आज हम सीखेंगे समांतर रेखाओं पर तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित कोण। रेखाओं के इन युग्मों को देखिए, क्या आप इनमें कोई अंतर बता सकते हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। रेखाओं के इस युग्म में दो रेखाएँ प्रतिच्छेद कर रही है। ऐसी रेखाएँ प्रतिच्छेदी रेखाएँ यानी इंटरसेक्टिंग लाइंस कहलाती है। अब रेखाओं के इस युग्म को देखिए। रेखाओं के इस युग्म में रेखा P और रेखा Q को कितना भी बढ़ाया जाए, वे कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करेंगी, यानी कि इन दोनों के बीच की दूरी हमेशा समान रहेगी। ऐसी रेखाएँ जो कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करती, समांतर रेखाएँ यानी Parallel लाइंस कहलाती है। रेखा P और रेखा Q समांतर है। यह हम इस प्रकार दर्शाते हैं। अब रेखाओं के इस युग्म को देखिए। आकृति में दोनों रेखाएँ प्रतिच्छेद नहीं करती, लेकिन रेखा का कोई अंत नहीं होता, तो चलिए इन्हें बढ़ाकर देखें। अगर हम इन्हें बढ़ाकर देखते हैं तो वे एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, यानी कि दोनों रेखाएँ समांतर नहीं बल्कि प्रतिच्छेदी रेखाएँ हैं। आज हम समांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा के बारे में चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि दो रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा अलग-अलग कोण बनाती है। जब वे दोनों रेखाएँ समांतर हो तो तिर्यक छेदी रेखा द्वारा बने कोणों के बारे में हमें और भी मजेदार बातें पता चलती है। चलिए इनके बारे में जानते हैं। इन्हें हम एक गतिविधि करते हुए समझेंगे। रूलर को कागज पर रखकर हम इसके ऊपरी किनारे के अनुदिश रेखा L खींचेंगे। रूलर की स्थिति में परिवर्तन किए बिना हम निचले किनारे के अनुदिश रेखा M खींचेंगे। इससे हमें दो समांतर रेखाएँ प्राप्त होंगी, रेखा L parallel M। फिर हम एक तिर्यक छेदी रेखा खींचेंगे जिससे हमें दर्शाए गए कोण प्राप्त होंगे। चलिए चांदे के उपयोग से कोण एक का माप ज्ञात करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ हमें कोण एक का माप 50 डिग्री प्राप्त हुआ है। इसी प्रकार अगर हम कोण एक के संगत कोण यानी करस्पॉन्डिंग एंगल कोण पाँच का माप ज्ञात करेंगे तो ये भी 50 डिग्री ही प्राप्त होगा। हम कह सकते हैं कि संगत कोण कोण एक और कोण पाँच बराबर है। इसी तरह संगत कोण कोण दो और कोण छह भी बराबर है। संगत कोण कोण तीन और कोण सात भी बराबर है और संगत कोण कोण चार और कोण आठ भी बराबर है। ध्यान रहे, ये सभी संगत कोण समांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा द्वारा बनाए गए हैं।
अब इस आकृति को देखिए। इसमें दो रेखाएँ और उनकी तिर्यक छेदी रेखा दर्शाई गई है, लेकिन यहाँ दोनों रेखाएँ समांतर नहीं है। क्या इस स्थिति में भी संगत कोणों के प्रत्येक युग्म का माप समान होगा? विचार करें। चलिए इसे पता करें। अगर हम ट्रेस पेपर पर इस कोण को बना लें और इसे उसके संगत कोण पर रखें तो हमें पता चलता है कि वे एक दूसरे को पूरी तरह से नहीं ढक पाते। अगर हम चांदे की सहायता से किसी कोण और उसके संगत कोण का माप ज्ञात करेंगे तो हमें ज्ञात होगा कि इस स्थिति में संगत कोणों के माप भिन्न हैं। तो बताइए, इन दोनों स्थितियों से आपको क्या पता चलता है? इससे हमें पता चलता है कि यदि दो समांतर रेखाएँ किसी तिर्यक छेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो संगत कोणों के प्रत्येक युग्म का माप समान होता है। यदि रेखाएँ समांतर न हो तो उनकी तिर्यक रेखा द्वारा निर्मित संगत कोण बराबर नहीं होते। संगत कोणों का युग्म आसानी से पहचानने के लिए आप F का आकार ध्यान में रख सकते हैं। यहाँ ये कोण संगत कोण है। इसी तरह ये कोण भी संगत कोण है। वीडियो रोककर इस ट्रिक के माध्यम से संगत कोणों के युग्म ज्ञात कीजिए। अब इस आकृति को देखकर क्या आप बता सकते हैं कि कोण तीन और कोण पाँच में क्या संबंध है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। ये एकांतर अंतः कोण यानी अल्टरनेट इंटीरियर Angles है। संगत कोणों की तरह समांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित एकांतर अंतः कोणों के बीच में भी एक मज़ेदार संबंध होता है। चलिए इसे समझें। यहाँ कोण एक और कोण तीन शीर्षाभिमुख कोण यानी वर्टिकली अपोजिट Angles है और हम जानते हैं कि शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि कोण तीन कोण एक के बराबर है। लेकिन कोण पाँच और कोण एक समांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित संगत कोण है, इसलिए वे भी बराबर है। चूँकि कोण एक, कोण तीन और कोण पाँच दोनों के बराबर है, इसलिए हम कह सकते हैं कि कोण तीन कोण पाँच के बराबर है। इसी तरह अगर हम ट्रेस पेपर पर इस कोण को बना ले और इसे उसके एकांतर अंतः कोण पर रखें तो हमें पता चलता है कि दोनों का माप समान है। अब इस आकृति को देखिए। इसमें भी दो रेखाएँ और उनकी तिर्यक छेदी रेखा दर्शाई है, लेकिन यहाँ दोनों रेखाएँ समांतर नहीं है। इस स्थिति में अगर हम ट्रेस पेपर पर यह कोण बना ले।
इसे उसके एकांतर अंतः कोण पर रखें तो इस स्थिति में दोनों कोण एक दूसरे को पूरी तरह से नहीं ढकते, यानी कि इनके माप बराबर नहीं है। यह हम एकांतर अंतः कोणों के किसी भी युग्म के लिए देख सकते हैं। तो बताइए, इन दोनों स्थितियों से आपको क्या पता चलता है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। हम कह सकते हैं कि यदि दो समांतर रेखाएँ किसी तिर्यकछेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो एकांतर अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म समान होता है। यदि रेखाएँ समांतर न हो तो उनकी तिर्यकछेदी रेखा द्वारा निर्मित एकांतर अंतः कोण बराबर नहीं होते। एकांतर कोणों का युग्म पहचानने के लिए आप Z का आकार ध्यान में रख सकते हैं। इसी तरह समांतर रेखाओं की तिर्यकछेदी रेखा द्वारा निर्मित एकांतर बाह्य कोणों यानी अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स का युग्म भी बराबर होता है। इसलिए कोण एक बराबर कोण सात और कोण दो बराबर कोण आठ है। ऐसा क्यों? इसका कारण आप स्वयं ज्ञात कीजिए। दी आकृति को देखकर क्या आप तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का कोई एक युग्म बता पाएँगे? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यहाँ ऐसे युग्म हैं कोण तीन और कोण छह या कोण चार और कोण पाँच। चलिए कोण चार और कोण पाँच की बात करें। अगर हम देखें तो कोण चार और कोण दो शीर्षाभिमुख कोण है, इसलिए वे बराबर है। अगर आप दोनों कोणों का माप ज्ञात करेंगे तो आप पाएँगे कि दोनों में से प्रत्येक का माप 130 डिग्री है, यानी कि कोण चार बराबर कोण दो बराबर 130 डिग्री है। इसी तरह अगर हम देखें तो यहाँ कोण पाँच कोण एक का संगत कोण है, इसलिए कोण पाँच बराबर कोण एक बराबर 50 डिग्री है। अगर हम कोण चार और कोण पाँच को जोड़े तो हमें 130 डिग्री धन 50 डिग्री बराबर 180 डिग्री यह माप प्राप्त होता है। क्या आप बता सकते हैं कि यदि दो कोणों का योग 180 डिग्री हो तो इन्हें हम क्या कहते हैं? बिल्कुल सही, इन्हें हम संपूरक कोण यानी सप्लीमेंट्री एंगल्स कहते हैं। इसी तरह यहाँ आप देख सकते हैं कि कोण तीन और कोण छह भी संपूरक है, क्योंकि यहाँ कोण तीन धन कोण छह बराबर 180 डिग्री है। इससे हमें पता चलता है कि यदि दो समांतर रेखाएँ किसी तिर्यकछेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक होता है। यदि रेखाएँ समांतर न हो तो तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक नहीं होता। तो आज हमने सीखा समांतर रेखाओं पर तिर्यकछेदी रेखा द्वारा निर्मित कोण। अगले वीडियो में हम सीखेंगे दो रेखाएँ समांतर है या नहीं, इसकी जाँच कैसे की जाती है।